Welcome back everyone, मेरा नाम है Arpit और आप देख रहे हैं Student Yard, जहां हम आपके लिए लेके आते हैं India best stationery content. And guys, हम आपके लिए एक वीडियो लेके आए थे जिसमें मैंने आपको बताया था मेरे पर्सनल Pencil Case में मैं क्या-क्या सप्लाईज यूज़ करता हूँ। एंड गाइस, उस पर आपका रिस्पॉन्स बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, बट एक प्रॉब्लम उस वीडियो में ये था कि सारे सप्लाईज थोड़े से कॉस्टली साइड पे थे। तो गाइस, आज हम आपके लिए लेके आ गए हैं edition 2 of what's in my pencil case. बस खास बात इस वीडियो की यह है कि इसमें जो भी सप्लाईज है इस बॉक्स के अंदर वो सभी बहुत ही हाई क्वालिटी होने वाले हैं एंड साथ ही साथ उन सभी का प्राइस बहुत कम होने वाला है, जिसे हर स्टूडेंट उनको ईजिली बाय कर पाएगा। तो गाइस, स्टार्ट कर देते हैं हमारे बॉक्स से। तो आप यहाँ जो देख रहे हैं ये एक हार्ड केस है, ये हमारे प्रीवियस वीडियो वाला ही केस है। ये मुझे बहुत अच्छा लगा, इसका प्राइस भी काफ़ी सही है। ये केस आता है यूनिगियर की तरफ से एंड इसको मैं अनबॉक्स कर लेता हूँ। तो कुछ इस टाइप का ये हार्ड केस दिखता है। एंड एक चीज़ और, इस वीडियो में जितने भी प्रोडक्ट्स हैं मैं डिस्क्रिप्शन में सबके लिंक डालने की कोशिश करूंगा, जिससे आप वहां से उनको ईजिली परचेज कर पाएंगे। तो गाइस, ये रहा हमारा बॉक्स। इसको अनबॉक्स करने के लिए आपको यहाँ पे एक, आ, जिपर दिया गया है, इसको आप यहाँ से अनबॉक्स कर सकते हैं। एंड गाइस, then आपको देखने को मिलता है कुछ इस टाइप का हमारा Pencil Case. इसको हमने ओपन कर लिया है। तो इसमें बेसिकली 3 कंपार्टमेंट्स है। This is the first compartment, this is the second and this is the third. एक एक करके हम तीनों को देखने वाले हैं, starting from the first compartment. तो स्टार्ट करते हैं गाइस हमारे फर्स्ट कंपार्टमेंट से। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास जो ऊपर आप देख रहे हैं काफ़ी सारे रोलर बॉल Pens है एंड नीचे कुछ मिसलेनियस सप्लाईज हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आ रहा है एक multi action pen from Flair. तो मल्टी एक्शन पेन क्या होता है, यहाँ पे आपको 3-4 कलर की रिफिल देखने को मिलेगी। तो मेरे पास ब्लू है, इसमें ब्लैक है एंड रेड है। तो तीनों Pens एक ही में मिल जाते हैं, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है फ्लेयर का मल्टी एक्शन पेन। इसके बाद गाइज आपको देखने को मिलेगा एक फाउंटेन पेन फ्रॉम सेलो। तो guys this is the Cello fountain and ये हमारे सिक्सटी रुपीज़ कंपैरिजन का विनर भी था। तो सिक्सटी रुपीज़ में काफ़ी एक अच्छा फाउंटेन पेन मुझे लगता है। इसके बाद हमारे पास आ रहा है गाइज एक इरेजेबल पेन फ्रॉम पायलट। तो this is the Pilot Frixion. इसकी भी वीडियो आपने देखी होगी। तो ये एक इरेजेबल पेन होता है, ये हीट सेंसिटिव होता है। इससे आप जब लिखते हैं एंड इसके पीछे वाले पार्ट से आप इरेज करते हैं तो हीट से ये इंक चली जाती है। इसके बाद गाइज हमको देखने को मिलती है एक मैकेनिकल इरेजर। तो this is the, uh, mechano eraser from Apsara. इस टाइप से आप इसको बाहर निकाल सकते हैं, तो आपको बस इसको दबाना होता है एंड ये बाहर निकल जाती है इसकी रिफिल। तो काफ़ी अच्छी इरेजर मुझे लगती है। इसके बाद हमको देखने को मिलता है गाइस एक करेक्शन पेन। तो यहाँ पे मेरे पास है, अ, करेक्शन पेन फ्रॉम सेलो। एक काफ़ी कॉम्पैक्ट सा करेक्शन पेन मुझे लगता है, छोटा सा क्यूट सा पेन है, तो इसको मैं रखता हूँ मिस्टेक्स करेक्ट करने के लिए। अ, then guys यहाँ पे मुझे देखने को क्या मिलता है, क्या है अंदर, यहाँ पे हमें देखने को मिलती है एक छोटी सी Fevistick, again for sticking pages. तो मुझे ये ग्लू स्टिक ज़्यादा पसंद है ओवर वेट ग्लूज। Then हमको देखने को मिलते हैं गाइस यहाँ पे कुछ रोलर बॉल Pens. तो अब रोलर बॉल Pens क्या क्या हैं वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मेरे पास आ रहा है मेरा फेवरेट, तो ये आप जानते हैं this is the Uniball eye fine. तो ये काफ़ी प्यारा रोलर बॉल पेन है एंड ये फेड प्रूफ इसमें इंक आती है, आर्काइवल इंक होती है। सेवेंटी रुपीज़ का ये पेन पड़ता है and one of my favourite pen मुझे लगता है। ओके, इसके बाद हमारे पास क्या है, इसके बाद again we have a pen from Uniball. तो this is the Uniball quick refill pen.
तो this is the two one seven two one five भी इसमें एक आता है, यहाँ पे टू वन सेवन है। इसकी रिफिल बेसिकली आप चेंज कर सकते हैं। ये जो यूनिबॉल आई होता है इसकी रिफिल एक बार खत्म हो गया तो you have to throw the pen, but यहाँ पे you can change the refill. तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। इसका प्राइस होता है फिफ्टी रुपीज़, थर्टी रुपीज़ में इसकी रिफिल आती है। तो again a very good pen in fifty rupees. इसके बाद गाइस हमको देखने को मिलता है सम Pens फ्रॉम पायलट। तो this is the Pilot V seven cartridge वाला एडिशन है ये, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से ये पेन दिखता है। एंड इसकी खास बात तो आप सभी जानते ही होंगे कि इसमें इस टाइप के कुछ कार्ट्रिजेस आती हैं जिनको आप चेंज कर सकते हैं। तो अगेन अ गुड पेन। ये जो पेन है इसकी खासियत ये होती है कि ये काफ़ी डार्क होता है एंड ये स्मज बहुत कम होता है। बट अगेन इसका एक ड्रॉबैक ये होता है कि ये वाटर प्रूफ नहीं होती है इसकी इंक। तो again if you want a dark pen जो कि स्मज ना हो, वाटर प्रूफिंग से आपको ज़्यादा लेन देन नहीं है, तो you can go for the V series as well. Okay, इसके बाद क्या मिलता है हमको? इसके बाद अगेन मेरे पास एक वी सीरीज़ का ही पेन है, तो this is the V five, but एक कॉटरेज वाला एडिशन नहीं है, ये पैक्ड वाला एडिशन है। तो इसमें आपको देखने को मिलता है इस टाइप का बैरल, इसी के अंदर इंक रहता है। इन पेन्स को जब भी आप लें तो मैं रिकमेंड करूंगा इनको हमेशा वर्टिकली पोजीशन में ऐसा रखें। अगर आप इनको उल्टा रखेंगे तो लीक होने का प्रॉब्लम बढ़ जाता है इन Pens के साथ। Then guys अगला पेन में हम आए तो again this is the legendary Trimax. तो यहाँ आप देख सकते हैं ये पेन तो आप सभी ने यूज़ किया होगा। तो this is the Reynolds Trimax, काफ़ी अच्छा पेन ये मुझे लगता है। तो ये भी हमारे बॉक्स में एक पीस रखा हुआ है। ओके, ये भी वाटरप्रूफ होती है इसकी भी इंक। इसके बाद देखते हैं क्या है। इसके बाद है हमारे पास फ्लेयर की तरफ से आने वाला अल्ट्रॉनिक्स। तो यहाँ आप देख सकते हैं this is Ultronics point seven nib M M में यूज़ करता हूँ। तो ये भी काफ़ी अच्छा पेन है, काफ़ी डार्क चलता है। एंड इसकी खास बात ये होती है कि ये भी स्मज प्रूफ है यार। तो ये एक उन Pens में से है जो कि स्मज भी नहीं होता एंड वाटर प्रूफ भी ये काफ़ी हद तक था। तो ये पेन भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। इसके बाद हम देखें तो हमारे पास आ रहे हैं कोई गाइस दो और पेन। तो यहाँ पे है हमारे पास हॉजर की तरफ से आने वाला टेक सेवन। तो गाइस यहाँ पे आपको some of the best roller ball का कलेक्शन देखने को मिलेगा जो आपको अंडर फिफ्टी सिक्सटी रुपीज़ मिलते हैं। तो ये रहा हॉजर का tech seven, again a good pen, waterproof ink है इसकी भी एंड काफ़ी अच्छा चलता है, काफ़ी स्मूथ चलता है। मुझे पॉइंट सेवन ज़्यादा पसंद है, पॉइंट फाइव में भी आपको ये देखने को मिल जाता है। एंड लास्ट में गाइस एक पेन और यहाँ पे रखा हुआ है, तो this is the Rorito tech bird. तो ये रोरिटो का टेक बर्ड है, काफ़ी सस्ता ये भी पेन है, काफ़ी डार्क ही चलता है एंड इसका प्राइस भी रिलेटिवली कम होता है, बट इसकी जो इंक होती है वो वाटरप्रूफ नहीं होती है, इसकी रिफिल्स आप चेंज कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आपको देखने को दिख रहा होगा कि यहाँ पे कुछ रखा हुआ है। तो ये गाइस क्या है, ये बेसिकली एक्स्ट्रा कॉर्ट्रेजेस है for my Pilot V five and V seven. तो इस टाइप की दो कॉर्ट्रेजेस आती हैं, ये आपको मिल जाती हैं packet for rupees twenty five. तो ट्वेंटी फाइव की टू कॉर्ट्रेजेस you get, तो कभी खत्म होती है तो I can always change them. तो गाइस ये था हमारा Compartment 1, ये सभी चीज़ें हमको देखने को मिली। अब आपके लिए मेरे पास एक क्वेश्चन है, अगर मैं आपको बोलूं कि आपको इन सभी रोलर बॉल Pens में से एक पेन को रिमूव करना है एंड अपनी चॉइस की एक पेन को इंक्लूड करना है, तो वो पेन कौन सा होगा मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएं। अब आ जाते हैं हमारे Compartment 2 पे गाइस। तो यहाँ पे आ गया है हमारा फ्लैप नंबर 2। तो यहाँ आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे पांच चीजें हैं। सबसे पहले आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे एक मैकेनिकल पेंसिल फ्रॉम यूनिबॉल। तो this is the Uniball की शालाकू एस, तो पॉइंट सेवन एम एम में है, ये मुझे काफ़ी अच्छी लगती है। मैकेनिकल पेंसिल अराउंड फोर्टी रुपीज़ की आती है एंड इस टाइप से आप इसकी जो निब है उसको बाहर निकाल सकते हैं एंड इसको दबा के रखेंगे तो अंदर चली जाती है। तो this is the mechanical pencil I use. इसमें पॉइंट फाइव एम में भी आपको मिल जाएगा।
इसके बाद आपको देखने को मिलता है एक Brush Pens. तो Brush Pens आप जानते ही हैं, मुझे काफ़ी पसंद है। तो यहाँ पे मैं जो Brush Pens यूज़ करता हूँ वो है पेंटल की तरफ से आने वाला Brush Sign Pen. तो काफ़ी अच्छा ये पेन है, ग्रीन कलर में है, तो हेडिंग्स वगैरह डालने में काफ़ी काम आता है। इसका प्राइस अराउंड वन फोर्टी रुपीज़ का आपको एक पीस मिल जाता है। Then guys मेरे पास आ रहा है एक फाउंटेन पेन फ्रॉम, आप ये इसका क्लिप देख के समझ गए होंगे, फ्रॉम पार्कर। तो गाइज ये है पार्कर की तरफ से आने वाला बेटा नियो। तो जो हमारा वन थर्टी रुपीज़ का कंपैरिजन था उसमें ये विनर था गाइज। तो वन थर्टी रुपीज़ में ये हमें one of the best fountain pen लगा था, वो वीडियो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा पेन है फॉर रुपीज़ वन थर्टी। तो ये मैं साथ में लेके चलता हूँ। ओके, then इसके बाद आ रहा है गाइस हमारे पास एक रोलर बॉल पेन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं this is the Uniball jet stream. काफ़ी लोग पूछते हैं भाई बॉल पेन कौन सा मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है इन बजट सेगमेंट। तो ये बजट तो नहीं है, थोड़ा ज़्यादा कॉस्टली ही है, मतलब फोर्टी फोर्टी फाइव रुपीज़ का आपको ये मिलता है। बट अगेन गाइज ये इसकी जो क्वालिटी है वो मुझे बहुत अच्छी लगती है, इसकी जो बिल्ड है, जो ग्रिप है, वो अगेन बहुत ही ज़्यादा मुझे पसंद है। इसके बाद गाइस हमको देखने को मिलता है एक वाइट बोर्ड मार्कर। तो कई बार मीटिंग्स वगैरह में काम आता है। आ, इससे भी काफ़ी अच्छे वाइट बोर्ड मार्कर आते हैं। This is the Edgel white board marker. But यहाँ पे गाइस अगेन ये काफ़ी कॉम्पैक्ट है, इसलिए I carry it in my box. तो ये था हमारा Compartment 2, छोटा सा था, इसमें पांच ही चीज़ें थी। अब अगेन सेम क्वेश्चन, आपको इसमें एक चीज़ को इंक्लूड करना हो और एक चीज़ रिमूव करनी हो तो वो आप क्या करेंगे। बढ़ते हैं Compartment 3 की ओर। तो गाइस अब हम आ गए हमारे लास्ट कंपार्टमेंट की ओर, which is the Compartment 3। यहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल रही होंगी, पर एक एक करके आपको सब बताता हूँ। पीछे हमारे पास है काफ़ी सारे ball point Pens, gel Pens and आगे कुछ मिसलिनियस एक्सेसरीज हैं। तो देखते हैं क्या क्या है। सबसे पहले आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा एक हाईलाइटर फ्रॉम Hauser. तो this is the Hauser का कॉम्बो हाईलाइटर। इसके ऊपर अभी हम एक रिसेंट शॉट लाए थे। इसकी खास बात यह है कि यहाँ पे आपको एक चिजल टिप देखने को मिलता है विद विंडो, तो आप इसमें काफ़ी ईजिली हाईलाइट कर पाते हैं। एंड इसके पीछे आपको देखने को मिल जाता है एक फेल्ट टिप, तो यहाँ पे आप उससे मार्कअप भी कर पाएंगे। Uniball की तरफ से एक हाईलाइटर आता है यूनी प्रोपस करके, तो वो बेसिकली सिमिलर है बट बहुत कॉस्टली होता है, तो उसका ये एक बजट वर्जन मुझे यहाँ पे लगता है। ओके, तो यहाँ पे येलो कलर में। Then मेरे पास यहाँ पे एक Faber Castell की तरफ से आने वाला टेक्स्ट लाइनर, तो ये भी नॉर्मल हाईलाइटर है, आपको हंड्रेड रुपीज़ के पाँच का पीस मिल जाता है। तो this is the light blue colour, sky blue colour which I carry. तो ये दो हाईलाइटर मैं कैरी करता हूँ। Then आपको देखने को मिलेंगे गाइज यहाँ पे कुछ स्टिकी फ्लैग्स, तो ये डेली की तरफ से आने वाले कुछ स्टिकी फ्लैग्स हैं, इनको मैं साथ रखता हूँ, पेज पे मार्क करने के काम आते हैं कई बार। Then guys हमारे पास अंदर भी कुछ है, यहाँ पे कुछ छुपा हुआ है, निकालते हैं क्या है। तो गाइज यहाँ पे मेरे पास एक करेक्शन टेप, तो this is the correction tape from Kokuyo. तो ये भी काफ़ी अच्छा करेक्शन टेप है, आप Tombow का भी ले सकते हैं। तो ये मुझे पर्सनली बजट ओरिएंटेड ज़्यादा लगा। Then guys यहाँ पे एक चीज़ और ऊपर रखी हुई है, ये क्या है ये मैं पहले बताता हूँ। तो these are guys posted flags. क्या होते हैं फ्लैग्स? जैसे मान लीजिए अगर मेरे पास एक बहुत मोटी नोटबुक है एंड मुझे फॉर एग्जांपल दस दस बारह बारह पेज में वो कंटेंट मिल रहा है जो मुझे चाहिए, तो मैं क्या कर सकता हूँ, उनको कलर कोड कर सकता हूँ। तो यहाँ पे जैसे ब्लू है तो मैं यहाँ से एक ब्लू स्टिकी निकाल सकता हूँ एंड then उसको यहाँ पे स्टिक कर सकता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये कुछ इस टाइप से ना स्टिक हो जाते हैं, ये देखिए काफ़ी अच्छे से स्टिक हो जाते हैं एंड ऐसे ही लगे रहते हैं अलग अलग पेजेस पे। तो मुझे ना ईजी हो जाता है फाइंड करना कि हाँ जहाँ जहाँ ब्लू मार्क है वहाँ पे मेरा कंटेंट है, तो इसलिए मैं इनको पेज मार्क करने के लिए यूज़ करता हूँ। इसमें काफ़ी सारे और भी कलर्स आते हैं जो आप ले सकते हैं, इनको रखते हैं साइड में। Then guys यहाँ पे अब हमको देखने को मिलते हैं काफ़ी सारे बॉल पॉइंट Pens तो एंड जेल Pens. तो देखते हैं क्या क्या है। सबसे पहले नीचे सबसे पहले मेरे पास आ रहा है Pentonic का बी आर टी। तो guys this is the Pentonic B R T. पहले ये वी आर टी के नाम से भी आता था, अभी ये बी आर टी है। तो ये भी काफ़ी अच्छा ट्वेंटी रुपीज़ में बॉल पॉइंट पेन है, काफ़ी स्मूथ है, एकदम मक्खन जैसा चलता है, क्या बोलूँ, तो काफ़ी स्मूथ पेन है। एंड इसकी जो ग्रिप है एंड स्पेशली इसका जो डिज़ाइन है, ये Pentonic का one of the best design मैं कहूँगा एंड पकड़ने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉपर फील आता है। इसको रखते हैं साइड में। Then हमको देखने को मिलता है गाइज यहाँ पे एक और बॉल पेन। तो यहाँ पे है मेरे पास सेलो का पिन पॉइंट पॉइंट सिक्स। काफ़ी अच्छा मुझे ये पेन लगता है। पॉइंट सिक्स एम एम में जनरली पेन पॉइंट फाइव या पॉइंट सेवन में होते हैं। ये काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी शार्प भी है एंड बहुत ही स्मूथ चलता है। इसके बाद मेरे पास है गाइस Hauser की तरफ से आने वाला एक्सो। तो काफ़ी लोग इसको बहुत पसंद करते हैं, मुझे भी पसंद है। काफ़ी डार्क पेन है, इसकी जो बॉडी है पूरा यूनी बॉडी डिज़ाइन है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सा लगता है, स्टर्डी लगता है एंड इस टाइप का ये पेन दिखता है, तो काफ़ी अच्छा पेन है Hauser XO। इसके बाद मेरे पास है अगेन एक सस्ता पेन फ्रॉम Reynolds। तो this is the Reynolds Aeroslim. Again काफ़ी यूनी बॉडी सा डिज़ाइन है, मुझे ऐसे पेन ज़्यादा पसंद आते हैं जो एक सॉलिड एक यूनिट की तरह यूनी बॉडी का डिज़ाइन ऑफर करते हैं। तो this is I guess for five rupees आपको मिल जाता है। Reynolds Aeroslim काफ़ी बढ़िया पेन है, स्लिम सा पेन है एंड अगेन मैट ब्लैक में आता है, तो मुझे काफ़ी पसंद है। इसके बाद अगेन मेरे पास इसके बाद मेरे पास कुछ ब्लैक पेन है यहाँ पे, तो ये सारे ब्लू बॉल Pens थे एंड यहाँ पे एक मेरे पास ब्लैक बॉल पेन है। तो this is the Cello joystick, काफ़ी प्यारा पेन है, स्मूथ चलता है एकदम एंड इसका ब्लैक मुझे पसंद है, तो इसलिए मैंने ये ब्लैक रख रखा है। तो ये तो हो गए हमारे बॉल Pens. एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कुछ जेल Pens मेरे पास अवेलेबल हैं। सबसे पहले यहाँ पे एक रेड पेन मैंने रखा हुआ है। रेड पेन काफ़ी बार यूज़ करने में आ जाता है, इसलिए मैं रखता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं this is the Flair glass gel. ये रिसेंटली मेरे बॉक्स में आया है एंड गाइस ये काफ़ी अच्छा पेन है। इसका आप डिज़ाइन देखिए, मतलब काफ़ी ज़्यादा सिंपलिस्टिक एक मिनिमलिस्ट डिज़ाइन दिया हुआ है फ्लेयर ने एंड ये चलता भी बहुत स्मूथ है, साथ ही साथ ये वाटरप्रूफ भी है। तो काफ़ी प्यारा मुझे ये पेन लगा फ्लेयर का ग्लास। रिसेंटली I guess मैंने एक दो दिन पहले ही इसको परचेज़ किया था, काफ़ी अच्छा पेन मुझे ये लगा। इसमें आपको ब्लू और ब्लैक भी मिल जाएंगे। Then guys यहाँ पे मेरे पास आ रहे हैं कुछ मोर जेल Pens. तो this is the Reynolds racer gel. Again काफ़ी प्यारा पेन है, वाटरप्रूफ इनके साथ आता है एंड कई बार मैं इसकी जगह क्लासमेट का ऑक्टेन भी रख लेता हूँ, तो वो आपकी चॉइस है। दोनों ही पेन बहुत अच्छे हैं, तो इसको रखते हैं साइड में। Then मेरे पास आ रहे हैं कुछ ब्लैक Pens. तो गाइज ये है मेरे पास यहाँ पे रोडिटो का बिग टैंक जेल। तो काफ़ी अच्छा ये पेन है। यहाँ पे मेरे पास इसका ब्लू भी था, अभी मेरे पास ब्लैक है। इसको आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं एंड आप इसकी रिफिल अगर आप देखेंगे तो आप समझ जाएंगे इसको बिग टैंक क्यों बोला जाता है। काफ़ी मोटी रिफिल है, काफ़ी स्मूथ चलता है पेन एंड मुझे काफ़ी पसंद है। इसका ब्लैक एंड ब्लू दोनों मेरे पास थे। एंड लास्ट में आ रहा है गाइज हम सभी का फेवरेट, तो this is the Pentel Energel. Again thirty rupees का ये जो पेन आता है, काफ़ी अच्छा पेन है। इसका अच्छी बात यह है कि ये वाटर प्रूफ तो इतना नहीं होता बट गाइस ये काफ़ी जल्दी ड्राई होता है, काफ़ी क्विक ड्राई पेन होता है एंड काफ़ी स्मूथ चलता है। एंड मैं पॉइंट सेवन एम एम में इसको रिकमेंड करता हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास ये ब्लैक कलर में अवेलेबल है। तो गाइस ये था हमारा थर्ड कंपार्टमेंट। मैं मान के चल रहा हूँ आपने चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया होगा, क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि आप अपने पैसे से हाईएस्ट क्वालिटी stationery प्रोडक्ट खरीद पाएँ, हमेशा उसको राइटली इन्वेस्ट कर पाएँ, तो गाइस Student Yard आपके लिए हमेशा अवेलेबल है, हमेशा आपको करेक्ट नॉलेज हम देते रहेंगे। तो मेक श्योर चैनल सब्सक्राइब कर लिया हो एंड अगर आप अपने फ्रेंड्स का भी भला चाहते हैं तो उनको भी ये वीडियो फॉरवर्ड कर सकते हैं, जिससे उनको भी सही इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो गाइस अगेन एक सेम क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आया हूँ कि अगर आपको इस सारे हमारे पार्ट थ्री कंपार्टमेंट में एक चीज़ हटानी हो और एक चीज़ इंक्लूड करनी हो तो वो आप क्या करेंगे? तो गाइस ये जो तीनों क्वेश्चन मैंने आपसे पूछे थे कि आपको एक चीज़ इंक्लूड करनी है एक चीज़ रिमूव करनी है, तो आप क्या करेंगे मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएं। साथ ही साथ गाइस अगर आपका मन इससे भी अच्छी stationery सप्लाईज लेने का बजट की कोई लिमिट नहीं है एंड आप चाहते हैं अपने बॉक्स में ना आप best to best stationery supplies carry करें, तो आप हमारा ये ऊपर वाला वीडियो चेक कर सकते हैं। इसमें हमने आपको बताया है कि the ultimate supplies which I personally use and नीचे आपको देखने को मिल रहा होगा बेस्ट ज्योमेट्री बॉक्सेस। तो अगर आपको ज्योमेट्री बॉक्स लेना है तो नीचे वाला देखो एंड आपको बेस्ट stationery सप्लाईज देखनी है तो ऊपर वाला वीडियो देखो। तो I will see you in the next one guys, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।